Hello guys, welcome to Daily Grand Capsule, this is Devyaj और आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे January मन्त के Current Affairs का पाँचवा पार्ट इससे पहले चार पार्ट आचुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज जा की देखिएगा and without any further delay, इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं पहले थोड़ा सा अंटार्टिका के बारे में जालते हैं, ये एक continent है, country नहीं है, इसलिए इसके कोई capital भी नहीं है ना ही इसका कोई particular flag है, और यहाँ पर world record बनाया है, fastest solo skiing का हर प्रीत चांदी ने ये Indian origin की है, लेकिन रहती ब्रिटेन में है, British citizen है ये, और इन्हें polar प्रीत भी का जाता है क्योंकि इससे पहले भी दो world record ये तोड़ चुकी है और ये इनका तीसरा world record है, इन्होंने 1100 km कवर किया है, 31 दिन 13 गंटे और 19 मिनिट सो तो इनका नाम याद रखना हर प्रीत चांदी According to a report, which country has ranked first in Asia in terms of death due to cancer हाली में एक report आई थी Lancet की, जिसमें बताया गया है कि Asia की तीन countries, China, India और Japan इन तीनों देशों में cancer के सबसे ज़्यादा cases record की गए है, जिसमें number 1 पर है China China में 48,000,000 cases record की गए हैं, जिसमें से 27,000,000 deaths हो चुकी है दूसरे number पर India आता है, 12,000,000 नई cases हैं, वहाँ पर 9.3,000,000 deaths हो चुकी है और तीसरे number पर है Japan, जापान में भी 9,000,000 cases record की गए हैं, जिसमें से 4,000,000 death हो चुकी है ये 2019-20 तक का data है, जो इन्होंने release करके बताया है अब इसका main reason यही देखा जा सकता है कि जहाँ population सबसे ज़ादा है, वहीं बिमारों की संखेवी ज़ादा मिलेगी लेकिन और reason भी है, pollution एक factor है, alcohol और तंबैकों का consumption एक factor है, इसके अलग भी कई सारे factors हैं, जो इस report में उन्होंने बताये है अभी के लिए आपको याद रखना है कि China में सबसे ज़ादा cases cancer के मिले हैं, दूसरे number पर India है और तीसरे पर Japan ginger, handmade carpets and vancho wood grafts of which state have received the GI tag अभी recently अरुनाचल प्रदेश के कुछ items को GI tag दिया गया है, जिसमें से एक है ginger यानि अतरक, जिसे वहाँ पर बोला जाता है आदी केकिर इसके अलाबा, handmade carpets ये बनाए है तिबतन settlers ने, जो तिबत साय के वहाँ पर settle हो गये उन लोगों ने और तीसरा है वहाँ के wooden items, जो बनाई हैं वहाँ की vancho community ने, इन तीनों चीजों को वहाँ पर GI tag दिया गया है इनके अलाबा, West Bengal में भी कुछ items हैं, जिनने हाली में GI tag दिया गया है, जिनमें से एक है सुन्दर बन हनी, जिसे वहाँ पर बोला जाता है, मोग बन तूसरा है वहाँ के चावल, Black Noonier Rice, इनने Prince of Rice बोला जाता है, और तीसरी है वहाँ के distinctive साडीज, साडीज भी वहाँ पर दो-तीन तरीके जिनने मिला है, एक है तंगेल साडी, एक है गुरोड साडी, और एक है कदियाल साडी तो इस GI Tech वाले questions काफी important होते हैं, regularly exams में आते हैं, तो इन्हें अच्छे से याद कर लिया न Who has received the Puberty Sports Men's Athlete of the Year Award 2023? देखे हर साल के end में, बहुत सारी ऐसी magazines होती हैं, जो एक sports person को name करती है As best sports person of the year, और कई बार ऐसा होता है कि हर magazine एक अलग बंदे को award देती है, जैसा इस बार हुआ है, तो confused मत हो न, question ठीक से पढ़ने के बाद ही से answer करना यहाँ पूछा गया है Puberty Sportsman Athlete of the Year जो मिला है विराट कोहली को अगर आपसे पूछा जाए, Times ने किसे Athlete of the Year का award दिया है, तो वो दिया है Lionel Messi को और अगर पूछा जाए, Times of India ने किसे Sports Person of the Year का award दिया है, तो वो मिला है नीरत चोपडा को तो यह तीनों ही नाम अलग हैं, तीनों magazines अलग हैं, तो question ध्यान से पढ़ने के बाद ही answer करना Who has assumed the post of Secretary General of BIMSTIK? BIMSTIK यानि के Bay of Bengal Initiative, Multisectoral Technical and Economic Cooperation जिसके headquarters आपको मिलेंगे धाका, बांगलादीश में, साथ countries इसकी member है और हाली में जो इसके नए Secretary General बने है, उनका नाम है इंद्रमनी पांडे ये पहले Indian officer है, जिनने BIMSTIK की Secretary General की post मिली है और इस साल जो BIMSTIK की meeting होगी, उसे भी India ही host करेगा तो ये भी आद रखना BIMSTIK 2024 इंडिया में होगा Varun Tomer and Isha Singh have secured quota for Paris Olympics in which sport event मैं आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, 2024 में Summer Olympics France host करेगा जिसके लिए उन्होंने Shenzhen Visa digitally देना शुरू कर दिया है तो Paris Olympics की तियारी शुरू हो चुकी है और इंडिया से Varun Tomer और Isha Singh इन दोनोंने 10 मीटर एर पिस्टल में अपना quota सिक्यूर कर दिया है इसके साथ ये भी याद रखना कि अभी recently 26 athletes को Arjun Award दिये गए थे जिन में से Isha Singh भी थी Isha Singh को भी Arjun Award मिला सा 2020 में और अब ये Paris Olympics के लिए भी बिल्कुल तहीं आ रहा है अभी कुछ दिन पहले आपने नियूज में देखा होगा कि IIT मदरास ने अपना एक कैंपस कोला है तंजानिया की एक सिटी है जांजीबर वहाँ पर जांजीबर वहाँ की capital नहीं है तंजानिया की capital है डोटोमा लेकिन उन्होंने जांजीबर में वहाँ पी नया कैंपस कोला है उसके बाद आप श्री लंका में भी IIT मदरास का एक नया कैंपस खुलने वाला है और ऐसी रिपोर्ट सारी है कि नेपाल भी चाहता है कि IIT मदरास का एक कैंपस उनके देश में भी हो तो अभी के लिए आप बस याद रखना कि पहला कैंपस तंजानिया में खुलाता जांजेवर में दूसरा कैंपस श्री लंका में है और हो सकता है तीसरा आने वाले टाइम में नेपाल में भी हो इन विच डिस्ट्रिक्ट ऑफ यूपी गवर्मेंट विल इंस्टॉल सोलर रूस इन 25,000 हाउसेज 25,000 घरू की छत पी सोलर पैनल लगाने का इनिशीटिव वरानसी में होने वाला है वरानसी पियम मोदी की कॉंस्टिट्यूनसी भी है और इसके लिए सेंट्रल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट दोनोंने मिलके 225 करोड रुपे की सबसीटि भी दिये है जो लोग अपने घर में सोलर पैनल्स लगवाना चाते हैं उन्हें गवर्मेंट सबसीटि देगी और ये सब दो महीने के अंदर वो करने वाले हैं दो महीने के अंदर 25,000 घरों की छतों पर सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे ये obviously solar energy को प्रमोट करने के लिए efficient energy को प्रमोट करने के लिए किया जा रहा है और International Solar Alliance जिसके headquarters इंडिया में ही है वो कौन से सिटी में है वो आप मेरे को comments में लिख कर बताईए who has won the 14th MS Swaminathan Award MS Swaminathan के बारे में आप लोग जानते होंगे जिनने इंडिया में father of green revolution बोला जाता है internationally father of green revolution Norman board log को बोला जाता है लेकिन इंडिया में MS Swaminathan है जिन्होंने 1966-67 में green revolution की शुरुवात की थी इंडिया में और HYV seeds लिख राये थे वो high yielding varieties लिख राये थे wheat की और rice की तो उनके नाम पर ये award दिया जाता है उन लोगों को जिन्होंने agriculture की field में agronomy की field में बहुत जादा contribution दिया हो तो इस साल ये award दिया गया है professor B.R. Kamboj को ये vice chancellor है चौदरी चरण सिंग हरियाना agriculture university के which institute has designated the year 2024 as the year of human resource development and discipline साल 2024 को human resource development and discipline का साल designate किया है IREADA ने IREADA की full form होती है Indian Renewable Energy Development Agency Limited ये एक PSU है public sector undertaking और इनोंने ही साल 2024 को year of human resource development and discipline designate किया है ओके guys तो आपके 10 questions हो चुछे हैं January के 5 पार्ट की इससे आगे भी 5 पार्ट और बच रहे हैं आपके जल्दी से वो भी आएंगे तब तक के लिए जो पार्ट आचुके हैं उन्हें इच्छे से revise करिएगा तो मिल लगा के बढ़ाई करीगा and I'll see you in the next class